असलाम अलेकुम वेलकम तू अपना किच्छन मेरा नाम है राहत और आज हम बनाएंगे लज़द्दार मटन लज़द्दार मटन बनाने के लिए हमें इंग्रीडेन्स चाहिए 300 ग्राम्स मटन सॉल्ट अकॉर्डिंग टेस्ट 1 टीस्पून अदकलसन का पेस्ट 1 टेबल स्पून ओई 1 टीस्पून हल्दी 1 टीस्पून काली मिच्ची पॉडर 1 कटोरी फेटा हुआ दही 1 विलस पानी 4-5 कटी हुई हरी मिच्ची कोटमीर कडी पत्ता एक पैन में हम तेल लेंगे इसे अच्छे से करम होने देंगे फिर इसमें कडी पत्ता एक करेंगे 4-5 कटी हुई हरी मिच्ची एक करेंगे इनको अच्छे से फ्राइ होने देंगे फिर गैस बन कर लेंगे इसमें फेटा हुआ दही एक करेंगे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे फिर इसमें मटन एक करेंगे अच्छे से मिला लेंगे दही और मटन को गैस अन करके अच्छे से पकने देंगे जब मटन और दही थोड़ा पक जाए तो उसमें हाफ ग्लास पानी आइट करेंगे फिर अच्छे से मिक्स करके लीड लगा कर 10 से 12 मिनिट तक मटन गलने तक पका लेंगे हमारा मटन अच्छे से गल चुका है अगर आपका मटन ना गल रहा हो तो इसमें हाफ ग्लास पानी आइट करके अच्छे से मटन गला ले उसी पैन में थोड़ी सी स्पेस बना कर वन टी स्पोन ओईल अट करेंगे फिर इसमें तीन से चार करी पत्ता और दो से तीन हरी मिर्ची के टुकड़े डाल कर फ्राय कर लेंगे फिर अच्छे से उसी मटन के साथ मिक्स कर लेंगे फिर नमक अट करेंगे नमक आप अपने हिसाब से डाले फिर वन टी स्पून अधर ग्लसन का पेस डालेंगे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे फिर इसमें काली मिर्ची पॉडर आइट करेंगे कोट मिर्च डालेंगे फिर इसमें हल्दी आइट करेंगे हल्दी आइट करने के बाद इसको जादा देर तक ना पकाएं इसे अच्छे से mix करेंगे इसे दो मिनिट तक पकने देंगे फिर इसे डिशॉट कर लेंगे लीजिए तयार है हमारा लज़तदार मटन ऐसे ही अच्छे अच्छे रेसिपी देखने के लिए हमारे चाने को लाइक करें सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन्स पानी के लिए बेल आइकन को प्रेस करें हमें कमेंट और सपोर्ट जरूर कीजेगा